नमस्कार दोस्तों, एडवांस एक्सेल ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। आज के क्लास में हम सीखेंगे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की मदद से inventory management system तैयार करना। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं यह कैसे काम करता है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम परचेस की एंट्री करेंगे और यहाँ पर सेल की एंट्री करेंगे और जैसे हम यहाँ पर सेल करेंगे तो रियल टाइम में हमको नेट स्टॉक बता देगा। अभी हमारे पास मॉनिटर 100 पीस दिखा रहा है, लेकिन जैसे यहाँ पर हम 28/8/2023 को 50 पीस मॉनिटर बेचते हैं, ऑटोमेटिक यहाँ पर 50 पीस बैलेंस दिखा रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पर मॉनिटर 100 पीस खरीदा था और हमने यहाँ पर 50 सेल कर दिया। जैसे स्टॉक कम होगा ऑटोमेटिक आपको मैसेज देगा लो स्टॉक। जैसे 29/8/2023 को मॉनिटर 45 पीस सेल करते हैं तो देखिए दोस्तों, ऑटोमेटिक यहाँ पर दिखा रहा है मॉनिटर क्वांटिटी 5 और उसके सामने रिमार्क आ रहा है लो स्टॉक। मान लो 30/8/2023 को फिर से हम यहाँ पर मॉनिटर खरीदते हैं 50 पीस, तो देखिए दोस्तों ऑटोमेटिक यहाँ से रिमार्क हट गया है और पहले का बचा हुआ था 5 और अभी हमने 50 और परचेस किया है, तो टोटल यहाँ पर 55 पीस दिखा रहा है। तो इस प्रकार का सीट हम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में कैसे तैयार करें आज की क्लास में सीखेंगे। सबसे पहले हम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल स्टार्ट करते हैं और ब्लैंक वर्कबुक में क्लिक करेंगे। इसके बाद हम अपने प्रोजेक्ट का हेडिंग टाइप करेंगे inventory management system. उसके बाद यहाँ पर एक रो हम छोड़ देते हैं अभी और नीचे टाइप करेंगे सीरियल नंबर, फिर टाइप करेंगे डेट, फिर नेम ऑफ आइटम, फिर नेम ऑफ आइटम, फिर क्वांटिटी। डेटा रेंज को हम सेलेक्ट कर लेंगे सीरियल नंबर से क्वांटिटी तक और कंट्रोल सी की मदद से कॉपी कर लेते हैं और अगले कॉलम में आकर यहाँ पर पेस्ट करते हैं और एक बार और इसको हम यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं। अब अगले वाले कॉलम में हमको डेट नहीं चाहिए तीसरे नंबर में, तो यहाँ से डेट को हम डिलीट कर लेते हैं और जो फील्ड प्रॉपर विजिबल नहीं है उसको हम डबल क्लिक करके इसकी विड्थ को इंक्रीज कर लेते हैं। अब यहाँ पर हम टाइप करेंगे बैलेंस और यहाँ पर टाइप करेंगे रिमार्क। अब इसके बाद हम रो नंबर 2 में सीरियल नंबर से लेकर क्वांटिटी तक सेलेक्ट करते हैं और इसको मर्ज एंड सेंटर अप्लाई करते हैं और इसमें टाइप करते हैं परचेस। अब इसके बाद सीरियल नंबर से लेकर क्वांटिटी तक अगले वाले में ये सेलेक्ट करते हैं और इसको यहाँ पर मर्ज कर देते हैं। अब इसमें टाइप करेंगे सेल और फिर सीरियल नंबर से लेकर रिमार्क तक सेलेक्ट करेंगे और मर्ज कर लेंगे और इसमें टाइप करेंगे नेट स्टॉक। अब देखिए दोस्तों, serial number, date, name of item, quantity और सेम वैसे ही सेल में और नेट स्टॉक में टाइप है। तो ये यहाँ पर डुप्लीकेट है, तो इसलिए इसको हम चेंज करने के लिए सभी नेम में हम एक एक डॉट लगा लेंगे। यहाँ पर सीरियल नंबर के आगे एक डॉट लगाएंगे, वैसे डेट में, वैसे नेम ऑफ आइटम में और वैसे क्वांटिटी में। नेट स्टॉक वाली हेडिंग में यहाँ पर हम दो दो डॉट लगाएंगे। अब इसके बाद हम डेटा रेंज को सिलेक्ट कर लेते हैं हेडिंग वाले, और साथ ही साथ तीन और रो को सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर कंट्रोल टी प्रेस करते हैं तो क्रिएट टेबल डायलॉग बॉक्स आ जाता है। इसमें हम माई टेबल हैज़ हेडर में क्लिक करेंगे और ओके करेंगे तो आपके पास कुछ डिफ़ॉल्ट फॉर्मेटिंग दिखाई देगा। इसको रिमूव करने के लिए एक टेबल स्टाइल आपको दिखाई दे रहा है। इसके ड्रॉप डाउन एरो में क्लिक करेंगे और यहाँ से क्लियर ऑप्शन में क्लिक करेंगे। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर फिल्टर का आइकन अभी भी दिखाई दे रहा है। तो फिल्टर के आइकन को रिमूव करने के लिए कंट्रोल शिफ्ट और एल प्रेस करते हैं तो यहाँ से फिल्टर आइकन भी रिमूव हो जाता है। अब होम टैब में आएंगे और यहाँ से ऑल बॉर्डर अप्लाई करेंगे। इसके बाद फॉन्ट हम सेट कर लेते हैं Times New Roman, font size 13 apply कर लेते हैं। अब इसके बाद हम हेडिंग को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ से इसमें बोल्ड अप्लाई कर लेते हैं। अब इसके बाद परचेज, सेल और नेट स्टॉक ये तीनों डेटा को सिलेक्ट करेंगे और इसमें हम एरियल ब्लैक अप्लाई करेंगे और एंटर करेंगे और इसकी साइज यहाँ से हम 12 अप्लाई कर लेते हैं, अप्लाई कर लेते हैं इस। अब inventory management system हेडिंग को सिलेक्ट करते हैं रिमार्क तक और इसमें भी हम मर्ज एंड सेंटर अप्लाई कर लेते हैं और इसका font erase bold ITC apply कर लेते हैं और इसका फॉन्ट साइज 22 अप्लाई कर लेते हैं और इसमें हम बैकग्राउंड अप्लाई कर लेते हैं डार्क ब्लू और फॉन्ट कलर अप्लाई कर लेते हैं वाइट। इसके बाद परचेस एंट्री का बैकग्राउंड डिफाइन करेंगे, रेंज को सेलेक्ट कर लेंगे और फिल कलर में जाकर यहाँ से कोई लाइट कलर सेलेक्ट कर लेते हैं। ऐसे ही सेल एंट्री का कलर हम डिफाइन कर लेते हैं और ऐसे ही यहाँ पर हम नेट स्टॉक वाले डेटा रेंज को सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पर भी हम कोई लाइट कलर अप्लाई कर लेते हैं। अब यहाँ पर हम सीरियल नंबर ऑटोमेटिक लाना चाहते हैं, मतलब जब तक इसमें कोई डेटा ना लिखा रहे तब तक सीरियल नंबर भी ब्लैंक रहे। तो फॉर्मूला टाइप करने के लिए कॉलम विड्थ को इंक्रीज कर लेते हैं ताकि फॉर्मूला प्रॉपर विजिबल रहे। यहाँ पर फॉर्मूला टाइप करने के लिए इक्वल टू टाइप करेंगे If bracket open. अब यहाँ पर डेट वाले सेल को क्लिक करेंगे, अगर इसकी वैल्यू ब्लैंक हो equal to double quote two time comma, जब यहाँ पर डेट ब्लैंक हो तो उस कंडीशन में यहाँ पर सीरियल नंबर भी ब्लैंक आना चाहिए। और कुछ लिखा हो तो रो को काउंट करें और वन रेशियो वन टाइप करेंगे, ब्रैकेट क्लोज। और हमने इफ़ के लिए भी ब्रैकेट स्टार्ट किया था, यहाँ से भी इसको क्लोज करते हैं और एंटर करते हैं। तो देखिए दोस्तों, अभी यहाँ पर डेट ब्लैंक है तो सीरियल नंबर भी ब्लैंक दिखाई दे रहा है। जैसे इसमें हम कुछ डेट टाइप करेंगे तो जैसे एग्जांपल के लिए भी कुछ भी टाइप कर दिया तो देखिए one two three automatic serial number आना चालू हो गया है। तो यहाँ पर हम डेट की फॉर्मेटिंग करने के लिए डेट वाले कॉलम को सिलेक्ट करते हैं, कंट्रोल की होल्ड डाउन करते हैं और सेल वाले एंट्री का भी हम डेट वाले कॉलम को सिलेक्ट कर लेते हैं। अब इसके बाद कंट्रोल और वन की प्रेस करते हैं कीबोर्ड से तो फॉर्मेटिंग सेल डायलॉग बॉक्स आ जाता है। इसमें हम कस्टम ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे और जनरल की जगह हम टाइप करेंगे D D slash M M slash Y Y Y Y, चार बार वाई टाइप करेंगे और यहाँ से ओके में क्लिक करेंगे। अब जैसे हम यहाँ पर लिखते हैं उनतीस आठ दो हज़ार तेईस, देखिए दोस्तों मैं केवल यहाँ पर तेईस लिखा हूँ तो भी जैसे मैं एंटर करूँगा एक ही करेक्ट फॉर्मेट में आ जाएगा उनतीस आठ दो हज़ार तेईस। तो इस प्रकार से आप डेट की फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम नेम ऑफ स्टॉक टाइप करना चाहते हैं तो नेट स्टॉक वाले एंट्री में नेम ऑफ आइटम के नीचे टाइप करेंगे, जैसे मॉनिटर, सीपीयू, कीबोर्ड। अब इसके बाद जो है हम यहाँ पर परचेज और सेल में नेम ऑफ आइटम का ड्रॉप डाउन लिस्ट तैयार करना चाहते हैं, मतलब हमको स्टॉक आइटम बार-बार टाइप ना करना पड़े। तो हम यहाँ पर नेम ऑफ आइटम के नीचे जितने सेल रेंज दिया हुआ है उसको सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल की होल्ड डाउन करके सेल वाले एंट्री के नीचे नेम ऑफ आइटम दिया हुआ है उसके नीचे के सेल रेंज को सेलेक्ट कर लेते हैं और डेटा टाइप में क्लिक करते हैं। अब इसके बाद डेटा टूल्स के अंदर डेटा वैलिडेशन ऑप्शन में क्लिक करते हैं तो data validation dialog box screen में आ जाता है। अब यहाँ पर एनी वैल्यू की जगह हम सेलेक्ट करेंगे लिस्ट और सोर्स को सेलेक्ट करने के लिए ये रेड कलर के जो आइकन दिखाई दे रहा है इसमें क्लिक करेंगे और name of item net stock के नीचे हमने टाइप किया है इस रेंज को सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से ओके करके अप्लाई कर लेते हैं। अभी देखिए दोस्तों ऑटोमेटिक सीपीयू कीबोर्ड आना चालू हो गया है। परचेज की एंट्री करते हैं। मान लो यहाँ पर हम 25 तारीख को 25 आठ 2023 को मॉनिटर 100 पीस हमने खरीदा है और 26 तारीख 2023 को हम खरीदे हैं कीबोर्ड 100 पीस। तो ये हमारी परचेज की एंट्री हो गई है। अब यहाँ पर हम सेल की एंट्री करते हैं। मान लो 28 आठ 2023 को हम मॉनिटर 50 पीस सेल किए हैं और 29 आठ 2023 को 30 पीस सेल किए हैं। आप अगर सीरियल नंबर ऑटोमेटिक लाना चाहते हैं ये दोनों में सेल और नेट स्टॉक वाले में, तो सेम फॉर्मूला आप लगाएंगे जो हमने परचेज के सीरियल नंबर में लगाया था। Equal to if bracket open करेंगे और डेट की वैल्यू को सिलेक्ट करेंगे। अगर ये ब्लैंक है तो उस कंडीशन में ब्लैंक आना चाहिए, अदरवाइज यहाँ पर रो को काउंट करके ऑटोमेटिक सीरियल नंबर दे दे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर केवल दो दिन का ही सेल का एंट्री दिखाई दे रहा है, इसलिए यहाँ पर केवल वन और टू आया। जैसे यहाँ पर हम तीस आठ दो हज़ार तेईस को सेल करते हैं कीबोर्ड, तो देखिए दोस्तों यहाँ पर सीरियल नंबर थ्री आ गया है। और मान लो यहाँ पर हम नब्बे पीस सेल करते हैं कीबोर्ड। नेट स्टॉक के भी सीरियल नंबर को ऑटोमेटिक लाने के लिए आप इक्वल टू टाइप करेंगे, if bracket open और नेम ऑफ आइटम को सिलेक्ट करेंगे। अगर यहाँ पर नेम ऑफ आइटम ब्लैंक है तो उस कंडीशन में ब्लैंक आए, अदरवाइज रो को काउंट करके हमको सीरियल नंबर दे दें। तो इससे कोई मैनुअली मिस्टेक होने की चांसेस नहीं होगा, ऑटोमेटिक सीरियल नंबर वो काउंट करते रहेगा। यहाँ पर बैलेंस को कॉलम नहीं चाहिए तो इसके कॉलम हेडर में जाकर राइट क्लिक करके डिलीट ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर हम क्वांटिटी निकालना चाहते हैं तो इसके लिए हम यहाँ पर सम इफ फंक्शन लगाएंगे। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कैसे यहाँ पर हम सम इफ फंक्शन यूज़ करें। तो नेट स्टॉक निकालने के लिए इक्वल टू टाइप करेंगे और सम इफ ब्रैकेट ओपन करेंगे। परचेज का नेम ऑफ आइटम के थ्री सेल की वैल्यू को सिलेक्ट करेंगे जो जहां पर आपने टेबल डिफाइन किया है, कॉमा करते हैं। अब ये हमारा जे जे कॉलम में नेम ऑफ आइटम लिखा हुआ है और पहला आइटम है जे फोर सेल में, तो यहाँ पर हम टाइप करेंगे जे फोर और कॉमा लगाएंगे और क्वांटिटी को भी सिलेक्ट कर लेंगे नीचे तक हम जहाँ तक हमने टेबल डिफाइन किया है। अब ब्रैकेट क्लोज करेंगे और माइनस लगाएंगे। यहाँ पर हम टाइप करेंगे सम इफ ब्रैकेट ओपन करेंगे और सेल के नेम ऑफ आइटम को सेलेक्ट करेंगे।
कॉमा लगाएँगे। अगर सेल का name of item net stock के नेम ऑफ आइटम से मैच करता है तो उस कंडीशन में कितना सेल हुआ है परचेज में से ये माइनस करके दे दिए। इसलिए यहाँ पर हम जी फोर टाइप करेंगे, इसकी वैल्यू अगर मैच होता है तो उस कंडीशन में ये टोटल हो जाए क्वांटिटी और ब्रैकेट क्लोज करेंगे और एंटर करेंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मॉनिटर केवल 20 पीस दिखा रहा है, सीपीयू 0 दिखा रहा है और कीबोर्ड 10 पीस दिखा रहा है। जैसे यहाँ पर 27/8/2023 को हम सीपीयू परचेज करते हैं 100 पीस। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर नेट स्टॉक 100 पीस दिखा रहा है। और जैसे यहाँ पर हम सेल करते हैं 30/8/2023 को, तो देखिए दोस्तों यहाँ पर सीरियल नंबर भी ऑटोमेटिक आ गया है और जो भी हमने फॉर्मेटिंग लगाया था वो ऑटोमेटिक यहाँ पर आ गया है। अब यहाँ पर हम सीपीयू सेल करते हैं पंचानवे पीस, तो देखिए दोस्तों ऑटोमेटिक यहाँ पर 5 पीस दिखा रहा है। और जैसे यहाँ पर हम नेट स्टॉक में कोई स्टॉक आइटम अपडेट करते हैं, कोई नया स्टॉक आइटम ऐड करते हैं, उस कंडीशन में परचेस और सेल के ड्रॉप डाउन में भी अपडेट हो जाएगा। जैसे यहाँ पर टाइप करते हैं प्रिंटर स्पीकर, देखिए दोस्तों फॉर्मेटिंग भी ऑटोमेटिक आना चालू हो गया है। जैसे यहाँ पर 28/8/2023 को हम स्पीकर खरीदना चाहते हैं, तो देखिए दोस्तों प्रिंटर और स्पीकर ऑटोमेटिक ड्रॉप डाउन में ऐड हो गया है। तो देखिए दोस्तों, जैसे यहाँ पर हम 100 पीस प्रिंटर खरीद कर लाए हैं तो अभी हमको नेट स्टॉक 100 दिखा रहा है। और जैसे हम यहाँ पर 1/9/2023 को सेल कर देते हैं प्रिंटर 60 पीस, तो उस कंडीशन में ऑटोमेटिक 40 पीस ये दिखा रहा है। तो इस प्रकार से आप inventory management system Microsoft Excel की मदद से तैयार कर सकते हैं। अब हम चाहते हैं यहाँ पर जिसका भी स्टॉक 10 से कम हो उस कंडीशन में उसमें मैसेज आना चाहिए लो स्टॉक और उसका फॉर्मेटिंग रेड कलर हो जाए। तो इसके लिए यहाँ पर हम रिमार्क वाले कॉलम में आएँगे और इक्वल टू टाइप करेंगे, फिर ये फंक्शन लगाएँगे और ब्रैकेट ओपन करेंगे। इसके बाद नेट स्टॉक की क्वांटिटी को क्लिक करेंगे। अगर इसकी वैल्यू कम है लेस देन 10 तो उस कंडीशन में आना चाहिए लो स्टॉक। अगर कम नहीं है तो उस कंडीशन में ब्लैंक कुछ भी नहीं आना चाहिए। ब्रैकेट क्लोज करेंगे और एंटर करेंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर सीपीयू और स्पीकर दोनों स्टॉक हमारे पास 10 से कम है तो लो स्टॉक का मैसेज आ रहा है। हम चाहते हैं यहाँ पर कि जो लो स्टॉक आ रहा है उसका बैकग्राउंड कलर रेड हो जाए और फॉरग्राउंड कलर वाइट हो जाए। डेटा रेंज को सेलेक्ट करेंगे और होम टैब में क्लिक करेंगे। स्टाइल ग्रुप में जाकर कंडीशनल फॉर्मेटिंग ड्रॉप डाउन में क्लिक करेंगे।
और न्यू रूल में क्लिक करते हैं। New formatting rule dialog box आ जाता है। इसमें use a formula to determine which cell to format में क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम फंक्शन टाइप करेंगे यदि क्वांटिटी की वैल्यू। अब यहाँ पर हम क्वांटिटी वाले कॉलम को फिक्स करना चाहते हैं तो इसके लिए यहाँ पर हम F4 की दो बार प्रेस करेंगे। तो देखिए दोस्तों डॉलर के फोर मतलब के कॉलम लेटर है तो ये हमने कॉलम को फिक्स कर लिया है। अगर इसकी वैल्यू 10 से कम हो तो उस कंडीशन में जो भी रिमार्क टाइप है उसका बैकग्राउंड कलर रेड हो जाए और फोरग्राउंड कलर वाइट हो जाए। इसके लिए यहाँ पर हम फॉर्मेट ऑप्शन में क्लिक करेंगे और फिल कलर ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं। यहाँ से रेड कलर सेलेक्ट कर लेते हैं और फॉन्ट ऑप्शन में जाकर बोल्ड अप्लाई करते हैं और कलर वाइट सेलेक्ट करते हैं और यहाँ से ओके करते हैं और यहाँ से भी ओके करते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर सीपीयू लो स्टॉक दिखा रहा है और साथ ही साथ उसकी फॉर्मेटिंग रेड कलर दिखाई दे रहा है। जैसे यहाँ पर हम तेईस आठ दो हज़ार तेईस को परचेज करते हैं सीपीयू ट्वेंटी पीस, तो जैसे यहाँ पर हम एंटर करेंगे ऑटोमेटिक यहाँ से लो स्टॉक का मैसेज भी चले जाएगा और साथ ही साथ उसकी फॉर्मेटिंग भी यहाँ से गायब हो जाएगा। तो इस प्रकार आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की मदद से inventory management system तैयार कर सकते हैं। ऐसे ही माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में नए नए प्रोजेक्ट सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन समय-समय पर आपको मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।